दोस्तों, जब हम अपने घर में plaster करते हैं तो हमारा वहाँ घर का खूबसूरती तो बढ़ता ही है, साथ में हमारे जो दीवार होती है, दीवारों की मजबूती भी बढ़ती है। तो अगर वहाँ पे हम सही ढंग से plaster नहीं करते हैं तो वो होता क्या है कि उस plaster में आगे चल के वहाँ क्रैक दिखाई देता है, आगे चल के ये plaster जो होता है वहाँ से उखड़ सकता है। बहुत जगह देखा जाता है plaster गिर भी जाता है। तो आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि जब भी आपको plaster करना है तो आपको कौन-कौन सी सावधानियाँ आपको बरतनी चाहिए जिसके वजह से आगे चल के आपके plaster में किसी तरीके का कोई क्रैक ना दिखाई दे और आपका जो plaster है वो बहुत अच्छी क्वालिटी का हो। और साथ में अगर आपका plaster मजबूत होगा, अच्छी क्वालिटी का होगा, तो चाहे आपका बरसात का मौसम हो, ठंडी का हो, गर्मी का हो, उस सभी तरीके के मौसम को मार को plaster झेल लेता है। और इस तरीके का plaster आपके घर को हमेशा मजबूत रखता है, सुरक्षित रखता है। तो आइए जानते हैं कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनको आपको ध्यान रखना है plaster करवाते टाइम में। plaster शुरू करने से पहले सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट हमारा पॉइंट होता है वो होता है हमारा दीवार को लेके जो हम ब्रिक वर्क करवाते हैं, यानी ईंट की जो जुड़ाई करवाते हैं, तो उसमें हम जो दीवार बनवाते हैं वो दीवार हमारा ब्रिक वर्क अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। उस दीवार में ज़्यादा अंडुलेशन नहीं होना चाहिए, यानी कि जो दीवार होगी आपकी पूरा वो सीधी होनी चाहिए। साहुल सूद जो प्लम बम होता है उसमें आपको करके देखनी है कि आपकी दीवार पूरा सीधी जा रही है कि नहीं। अगर वो दीवार बेंड होगी या फिर उसमें अंडुलेशन होगी तो plaster भी आपका जो है बेंड दिखाई देगा, उसमें ऊपर नीचे धब्बे दिखाई देंगे, अंडुलेशन दिखाई देंगे। तो इसलिए ब्रिक वर्क आपको कभी भी अच्छी क्वालिटी का करना है और सब सही से उसको देखभाल करके, चेकिंग करके और एकदम सीधा करना चाहिए। अगर दीवार में ज़्यादा बेंड हो गई या ज़्यादा एंडुलेशन हो जाता है तो फिर हम क्या करते हैं कि plaster में उसको छुपाते हैं। तो plaster में छुपाने के लिए आपको ज़्यादा मोटा plaster करना पड़ता है। तो अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा मोटा plaster कर देंगे तो वहाँ से आपका plaster जो है उखड़ सकता है, गिर सकता है। तो इसलिए ब्रिक वर्क करते समय आपको ये ध्यान रखनी है कि आपकी जो दीवार है वो बेंड नहीं होनी चाहिए और उसमें किसी तरीके का उसमें एंडुलेशन नहीं होनी चाहिए। plaster शुरू करने से पहले जो शटरिंग मटेरियल हम जैसे अपने घरों में यूज किए रहते हैं अपना बीम वगैरह ढालने के लिए, कॉलम ढालने के लिए, तो उसमें क्या होता है कील लगी होती है, बाइंडिंग वायर लगी होती है। तो ये सब चीज़ें आपको वहाँ पे अच्छे से निकाल लेनी है, उसकी दीवार की सफाई कर लेनी है। उसके बाद जब हमारा वहाँ पे क्या होता है कि कंक्रीट पार्ट होता है, जैसे हमारे घर में बीम आता है, कॉलम आता है, हमारा स्लैब हो गया, ये सब कंक्रीट स्ट्रक्चर होता है। तो वहाँ पे होता क्या है कि हमें पहले उस चीज़ को क्या करना चाहिए, हॉकिंग कर लेनी चाहिए। हॉकिंग मतलब कंक्रीट पार्ट है उसको आपको कटिंग उसमें मार लेनी चाहिए, उसको रफ कर लेनी चाहिए, क्योंकि वो प्लेन सरफेस होता है, उस पर आप plaster करते हैं तो वो ग्रिप नहीं बनाता है, plaster टिकता नहीं है। तो आप उसको कटिंग कर देंगे, उसको रफ कर लेंगे तो वहाँ plaster का ग्रिप अच्छा बनता है, तो plaster काफ़ी मजबूत होता है। और एक चीज़ दोस्तों और आपको ध्यान रखनी चाहिए कि जहाँ पे कंक्रीट और ब्रिक वर्क जहाँ पे ज्वाइंट हो रहा हो, जैसे आप देखते हैं कि कॉलम और कॉलम से सटा के जो हम दीवार बनाते हैं तो वो क्या है वहाँ पे दोनों का ज्वाइंट है। तो अक्सर देखा जाता है आगे चल के कि ये दोनों के ज्वाइंट पे वहाँ पे क्रैक आ जाता है। तो इस तरीके का क्रैक ना आए, इसको इससे बचने के लिए हमें करना क्या चाहिए कि हमारा जो चिकन मेस मिलता है, चिकन मेस जो मुर्गा जाली होता है, आधा पार्ट उसका आपको कॉलम पे और आधा पार्ट उसका आपको दीवार पे लगानी चाहिए, तब उसके बाद उस पर आपको plaster करनी चाहिए। इससे जो plaster होता है वो अच्छे से बॉन्डिंग भी बनाता है और जो बीच का क्रैक होता है उसको भी ख़त्म कर देता है। अगला पॉइंट होता है कि हमें plaster का थिकनेस यानी plaster की मोटाई कितनी रखनी चाहिए। तो देखिए, अगर आप इंटीरियर plaster कर रहे हैं जैसे अंदर की दीवारों का, तो आपको जो वहाँ पे plaster की मोटाई रहेगी वो 10 से 12 एम एम तक आप ले सकते हैं। वहीं अगर आप एक्सटीरियर बाहरी दीवारों को आपको plaster कर रहे हैं तो बाहरी दीवारों का जो plaster का थिकनेस है, मोटाई, वो आपको 15 से 20 एम एम तक चला जाएगा। बाहरी दीवारों पे क्या होता है, हमारा बारिश का वहाँ पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, वहाँ सनलाइट का इफेक्ट पड़ता है, ठंडी में दीवारें ज़्यादा ठंडी हो जाती है तो plaster मोटी रहेगी तो वहाँ पे दीवारों का प्रोटेक्शन ज़्यादा होगा, इसलिए 15 से 20 एम एम हम वहाँ पे plaster करते हैं। और जो सबसे कम plaster की मोटाई होती है वो हमारे छत में होती है, तो छत की जो plaster की मोटाई होती है वो छः एम एम तक हम करते हैं। अगर आप छः एम एम से ज़्यादा या उससे ज़्यादा मोटी आप सीलिंग में plaster करते हैं छत में तो वो आगे चल के गिर भी सकती है, इसलिए हमें वहाँ पर plaster की मोटाई ज़्यादा नहीं बढ़ानी चाहिए, छः से आठ एम एम तक आप उस plaster को कर सकते हैं। इसके बाद अगली चीज़ आती है कि plaster के लिए हमें कैसा मसाला बनाना है, यानी कि हमारा मोर्टार प्रोपोर्शन क्या होना चाहिए। तो देखिए, अगर अंदर की दीवार का plaster कराते हैं तो उसका जो मोर्टार आपको बनानी है वो आपको एक रेशियो छः का लेना है, यानी एक पार्ट आपका सीमेंट होगा तो छः पार्ट आपका सैंड होगा। वहीं आप अगर आप सीलिंग का plaster करते हैं तो वहाँ पे जो मोर्टार का प्रोपोर्शन होगा वो आपका वन रेशियो फोर का होगा, यानी एक पार्ट आपका सीमेंट होगा तो चार पार्ट आपका सैंड होगा। तो ये plaster का मोर्टार जो है वो आपको एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि ये इस जो मसाला बनाते हैं इसमें ऐसा नहीं है कि आप एक बार में ज़्यादा मसाला बना बनाएं और फिर जब यूज करना है उसमें बार बार आप उस पानी को मिलाते रहें, तो ऐसा नहीं करना है। और ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा ही बनाना है तो जो कि आधे से एक घंटे में इस्तेमाल हो जाए, फिर वो ख़त्म हो जाए तो फिर आप दूसरा फिर अच्छे से बना लीजिए। लेकिन ऐसा नहीं कि पुराना मसाला रख दिए उसी को बार बार बना रहे हैं, बार बार यूज कर रहे हैं, इससे मोर्टार का जो स्ट्रेंथ होता है वो ख़त्म हो जाता है। एक चीज़ और देखा जाता है कि जो plaster किया जाता है तो जब हम हाइट पे यानी बाहर का plaster करें या अंदर का plaster करें तो जो नीचे हम क्या करते हैं, बैग वगैरह अपना बिछा देते हैं, रख देते हैं। जो ऊपर से हमारा मसाला जो एक्स्ट्रा बचता है, जो गिरता है, हम क्या करते हैं वो मसाले को बाद में उठाकर बाद में इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको जब भी तुरंत मसाला गिरे उसी टाइम आपको उसको उठा के या तुरंत यूज कर लें, तब जाके वो मसाला कामयाब है, वरना वैसे मसाले को आपको फेंक देनी चाहिए, वो बेकार हो गया है। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आ, आ जाती है कि plaster के लिए हम कैसा सीमेंट इस्तेमाल करें। तो plaster के लिए कभी भी आपको जो पीपीसी सीमेंट यानी पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट जो मार्केट में होता है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, वो आपको इस्तेमाल करना है। plaster के लिए सबसे अच्छा सीमेंट है। वहीं ओपीसी सीमेंट जो है आप उसका इस्तेमाल नहीं करें। और दूसरी बात कि जो सीमेंट है, सीमेंट जो भी आप इस्तेमाल करें वो आपका फ्रेश और ताज़ा होना चाहिए, तीन महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। अगर तीन महीने से पुरानी आप सीमेंट यूज करते हैं तो सीमेंट का स्ट्रेंथ वहाँ पर कम हो जाता है, तो आपका plaster का स्ट्रेंथ भी कम हो जाएगा। तो इसलिए आप कोशिश करें कि फ्रेश और ताज़ा सीमेंट इस्तेमाल किया जाए। फिर जब आप जहाँ पे भी आपको plaster करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि वहाँ पे आपको दीवार की तराई करनी है, यानी जहाँ पे भी सीलिंग की plaster करनी है या दीवार की करनी है तो यहाँ पे मेन मैं दीवार की बता रहा हूँ। तो आपको जो वॉल का क्यूरिंग होता है यानी दीवार की जो तराई है वो आपको दो दिन पहले से आपको दो टाइम तराई करनी है।
कम से और
आपका जिस दिन plaster करना हो उससे थोड़ा सा पहले आपको हल्के हाथों से वहाँ पे पानी का छिड़काव कर देना है, जिससे दीवार तर हो जाए, फिर आपको वहाँ पे plaster करनी है।
और
एक चीज़ आपको याद रखनी है कि अगर आप सूखी दीवारों पर plaster कर देते हैं तो ऐसी दीवार पे जो हम अपना plaster का मसाला लग, लगाते हैं तो वो क्या करता है, हमारे मसाले का जो पानी होता है, सीमेंट का पानी, वो उसको ऑब्जर्व कर लेता है, सोख लेता है। तो इसलिए हमारा मोर्टार वहाँ plaster है कमज़ोर हो जाता है, तो वहाँ का plaster कुछ दिनों बाद उखड़ सकती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि तराई बहुत ज़रूरी है। plaster में एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि जहाँ पे भी आपका वॉल टाइल लगाना है, जैसे हमारा किचन है, बाथरूम होता है, तो वहाँ पे plaster आपको बिल्कुल जो चिकना बोला जाता है या वो नहीं रखना है, आपको वहाँ के plaster रफ कर देना है। जैसे कि आपको वहाँ पे जो plaster करने के बाद वहाँ पे झाड़ू मार देनी है, या फिर आपको वायर ब्रश होता है उससे उसकी रफ रफनेस को बढ़ा देनी है, ताकि जब हम वॉल टाइल या वहाँ पे लगाते हैं तो टाइल और plaster के बीच में वहाँ पे अच्छे से ग्रिप बन जाए, जिससे हमारा टाइल उखड़े नहीं। और कभी भी plaster करने से पहले जितना भी आपका दीवार में जैसे कि पाइपलाइन डालनी होगी, कन, कंसील्ड पाइपिंग होगी, जैसे कि आपका बिजली का, प्लम्बिंग का, तो आपको वो दीवार की कटिंग करके वहाँ पाइपलाइन डाल लेनी है। पाइपलाइन डालने के बाद आपको जहाँ पे भी पाइपलाइन आए उसके ऊपर आपको जो ये फाइबर मेश मिलता है इसकी कटिंग करके उसमें आपको फिक्स कर देनी है। फिर इसके ऊपर आपको plaster करना है। अगर आप ये फाइबर मेश नहीं लगाते हैं तो कई बार देखा जाता है कि जहाँ पे ये पाइप होती है वहाँ पे हल्की हल्की दीवारों में दरार देखने को मिलती है, दीवारें वहाँ से कमज़ोर रहती है। तो इसलिए आपको ये फाइबर मेश लगाना वहाँ बहुत ज़रूरी है, इससे आपकी दीवार में क्रैक नहीं आएगी। और दोस्तों जैसे plaster के लिए मैं बताया कि सीमेंट बहुत ज़रूरी चीज़ होता है, वैसे ही आपका जो सैंड है यानी जो रिवर सैंड आप लेते हैं वो भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम सैंड गंदा लेते हैं उसमें सील्ट ज़्यादा होगा तो आपका plaster बेकार होगी, plaster एकदम वहाँ पे सही नहीं दिखेगा, रुखड़ा plaster होगा, रफनेस उसमें ज़्यादा होगा और एक तो बॉन्डिंग अच्छे से नहीं बना पाएगी तो कमज़ोर हो जाएगी। तो इसलिए जो आपका सैंड होना चाहिए उसमें छः परसेंट से ज़्यादा सिल्ट कंटेंट नहीं होनी चाहिए। उसको अच्छे से आपको सफाई कर लेनी है छनन करके, और तब उसको plaster में इस्तेमाल करनी है। फिर जो मेन हमारा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है वो plaster होने के बाद उसकी तराई। तो जब plaster आपका हो जाए तो उसके अगले दिन से आपको कम से कम दस दिन तक दो बार तराई करनी है। एक दिन में कितना, दो बार आपको बिल्कुल तराई करनी है, तब जाके जो plaster है वो आपका स्ट्रेंथ गेन पर कर पाएगा, तब जाके वो मजबूत हो पाएगा। तो दोस्तों अगर ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे तो आपका plaster मजबूत होगा, अच्छी क्वालिटी का बनेगा और इसमें जो दरारें आती हैं, जो क्रैक आती हैं वो भी नहीं आएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई आपका सवाल है तो कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं कोशिश करूँगा पूरा आंसर देने का।